दोस्तों, भारत में कई ऐसे मंदिर है जिनका रहस्य आज भी एक अंसुल्ची पहली है जो इंसानी दिमाग के समझ के परे है हमारे यहां कहीं ऐसे मंदिर है जो अपने अजीबोगरीब धार्मिक प्रथाओं के लिए जाने जाते हैं इन रहसे नए मंदिरों के रहसे के बारे में कुड़मलूर भगवती मंदिर तृशूर केरला ये मंदिर अपने अचीब से प्रथाओं के लिए फेमस है यहां हर साल एप्रल के महिने में साथ दिनों तक एक तवहार मनाया जाता है जिसमें लोग देवी को गालिया देते हैं आदमी और और औरत हाथों में तलवार लेके मंदिर की परक्रिमा करते हैं इस दोरां वो तलवार से अपने शरीर को चोट पहुँचाते हैं और खोट से लगपत होकर ही वो मंदिर में प्रवेश करते हैं ये पूरा मंजर काफी डरावना होता है। वीर भद्रा मंदिर आंद्रपदिश जिसे लेंपक्षी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यहां का मुख्या आकर्शन हवा में जोलता हुआ एक खंबा है। वैसे तो ये मंदिर सत्तर खंबों पे खड़ा है। जिसमें से एक खंबा जमीन को छूता नहीं है बलकि हवा में ही लटका हुआ है। इसे देखनें दुनिया भर से लोग आते हैं जो सोलविश अताप्ति के इंजिनिरिंग का एक बहतरीन मिमूना है। प्रिटिशेस ने भी इस सेक्रेट को जानने की बहुत कोशिश की और उनके हाथ में भी कुछ नहीं है। महंदे पुर्बालाजी मंदिर राजस्तान ये मंदिर बूर प्रेट से निजात दिलाने वाला एक बड़ा केंद्र माना जाता है। यहाँ पे श्रद्दालों से ज़्यादा बुरी शक्तियों से पीडित लोगों का जमावडा लगा रहता है। यहाँ पे बुरी शक्तियों से निजात दिलाने के लिए लोगों पे अजीब से तरीके अपनाये जाते हैं। जैसे कि छट से लटका देना, बलते वे पानी का स्टान कराना, जंजीरों से बांग देना आदी, आप यहां से प्रसाफ घर में लेकर नहीं जा सकते, और यहां से जाते हुए कभी भी मुड़के देखने की कुशिश ना करें, तो कि ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई इस मंदिर के तेज लहरों के कारण जलमगन हो जाता है, तो यह मंदिर वापस अपने प्रारंबिक अवस्ता में आ जाता है, मंदिर के दर्शन के लिए लोगों को सुबे सुबे आना होता है, उस वक्त लहरे शांत होती है, इस लहरों में चुपने और फिर से दिखने की प्रक्रिया क जो सुप्रीम गोट के निगराणी में खोला गया था जिसमें एक लाख करोड के हीरे जवरात निकले लेकिन सात्वे दरवाजे को खुलने के शुरुआ करने पर दरवाजे पर बने खोबरा नाग के चित्र को देखकर काम रोप दिया गया कई लोगों का मानना था कि ये दरवाजे कोलना अशुप होगा ऐसा भी माना जाता है कि शायद दुनिया का सबसे बड़ा खजाना यहीं से लिकले दोस्तों अगर हमारा चानल आपको पसंद आया तो हमारे चानल को सबस्क्राइब करना नहीं हुलिएगा